नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल। दोस्तों, लोकसभा चुनाव 2024 के पांचवें चरण में वोटिंग हो चुकी है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम जानेंगे कि पांचवें चरण में किस पार्टी को कितनी सीटें मिली है और किसे लगने वाला है बड़ा झटका। जानने के लिए बने रहे वीडियो के अंत तक। दोस्तों, हमारे देश में लोकसभा की कुल 543 सीटें हैं और इन सीटों पर सात चरणों में वोटिंग होती है, जिसमें से पांच चरणों में वोटिंग समाप्त चुकी है, जिसका मतलब यह है कि अभी तक आधे से ज्यादा चुनाव खत्म हो चुका है। अब चुनाव अपने अंतिम दौर में है, जिसमें मात्र दो ही चरणों में वोटिंग होना शेष रह गई है। दोस्तों, इन पांच चरणों में ही पता चल जाएगा कि इस बार किसकी बनेगी सरकार और कौन होगा हमारा अगला प्रधानमंत्री। दोस्तों, आपको क्या लगता है कि इस बार प्रधानमंत्री कौन बनेगा? क्या वह नरेंद्र मोदी होंगे या फिर राहुल गांधी? कमेंट बॉक्स में अवश्य बताएं। तो चलिए दोस्तों, पांचवें चरण के ओपिनियन पोल के जरिए जानेंगे कि किसकी बनने जा रही है सरकार। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे विनती है कि यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें और यदि वीडियो पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक अवश्य करें। तो चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं उत्तर प्रदेश के बारे में। दोस्तों, उत्तर प्रदेश में लोकसभा की कुल 80 सीटें हैं। इस बार उत्तर प्रदेश में बीजेपी पार्टी के खाते में 42 सीटें आ रही है, तो वहीं दूसरी ओर इंडिया गठबंधन के खाते में 38 सीटें जाती हुई नजर आ रही हैं। परंतु इस बार उत्तर प्रदेश में बीजेपी की सीटें काफी ज्यादा गिर गई है। इसी के साथ दोस्तों, अब हम बात करते हैं महाराष्ट्र राज्य के बारे में। महाराष्ट्र उत्तर प्रदेश के बाद सबसे ज्यादा लोकसभा सीटों वाला राज्य है। महाराष्ट्र में लोकसभा के कुल 48 सीटें हैं, जिसमें से बीजेपी पार्टी के खाते में मात्र 16 सीटें, तो वहीं दूसरी ओर इंडिया गठबंधन के खाते में तीन सीटें आने का अनुमान है। दोस्तों, वैसे तो पिछले लोकसभा में बीजेपी के खाते में यहां पर ज्यादा सीटें आई थी, परंतु इस बार शिवसेना के अध्यक्ष उद्धव ठाकरे, जो कि इंडिया अलायंस का एक हिस्सा है, जिसके कारण बीजेपी की सीटें महाराष्ट्र में कम हो गई है। तो दोस्तों, इसी के साथ अब हम बात करते हैं पश्चिम बंगाल राज्य के बारे में। पश्चिम बंगाल में लोकसभा की कुल 42 सीटें मौजूद है, जिसमें से बीजेपी पार्टी के खाते में मात्र आठ सीटें जा रही हैं, तो वहीं दूसरी ओर इंडिया गठबंधन के खाते में चार सीटें जाने का अनुमान है। दोस्तों, पश्चिम बंगाल में ममता बनर्जी की पार्टी टीएमसी के खाते में 30 सीटें जाती हुई दिखाई दे रही है। वैसे तो ममता बनर्जी इंडियन अलायंस का ही एक हिस्सा है, परंतु वे पश्चिम बंगाल में अकेले ही चुनाव लड़ रही है और यहां पर भारी मतों से अपनी सरकार बनाती हुई दिखाई दे रही है। तो चलिए दोस्तों, अब हम बात करते हैं देश के अगले राज्य बिहार के बारे में। बिहार में लोकसभा की कुल 40 सीटें मौजूद हैं, जिसमें से बीजेपी पार्टी के खाते में 15 सीटें आए हैं, तो वहीं दूसरी ओर इंडिया अलायंस के खाते में 24 सीटें आने का अनुमान है। दोस्तों, बिहार में भी बीजेपी पार्टी इंडिया गठबंधन से हारती हुई दिखाई दे रही है। तो चलिए दोस्तों, इसी के साथ अब हम बात करते हैं तमिलनाडु राज्य के बारे में। तमिलनाडु में लोकसभा के कुल उनतालीस सीटें मौजूद हैं, जिसमें से इंडिया गठबंधन के खाते में अड़तीस सीटें जाती हुई दिखाई दे रही है, तो वहीं दूसरी ओर बीजेपी गठबंधन एनडीए अपना खाता तक नहीं खोल पाए हैं। तमिलनाडु में बीजेपी पार्टी के खाते में एक भी सीट नहीं आई है। तो चलिए दोस्तों, इसी के साथ अब हम बात करते हैं मध्य प्रदेश राज्य के बारे में। मध्य प्रदेश में लोकसभा के कुल उनतीस सीटें मौजूद हैं, जिसमें से बीजेपी पार्टी के खाते में 16 सीटें, तो वहीं दूसरी इंडिया गठबंधन के खाते में 13 सीटें जाती हुई दिखाई दे रही है। दोस्तों, पिछले लोकसभा चुनाव के मुकाबले मध्य प्रदेश में भी बीजेपी की सीटें काफी कम हुई है। दोस्तों, अभी तक के Opinion Poll को देखकर तो ऐसा लग रहा है कि इस बार शायद ही भाजपा अपनी सरकार बना पाए और शायद ही नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री बन पाए, क्योंकि हर एक राज्य में बीजेपी की सीटें गिरती हुए नजर आ रही है। तो चलिए दोस्तों, इसी के साथ अब हम बात करते हैं कर्नाटक राज्य के बारे में। कर्नाटक में लोकसभा की कुल 28 सीटें मौजूद हैं, जिसमें से 14 सीटें बीजेपी गठबंधन एनडीए के खाते में, तो वही 14 ही सीटें इंडिया गठबंधन के खाते में जाती हुई दिखाई दे रही है। दोस्तों, इसी के साथ अब बात करते हैं गुजरात राज्य के बारे में। गुजरात में लोकसभा की कुल 26 सीटें मौजूद है, जिसमें से बीजेपी पार्टी के खाते में 18 सीटें जा रही है, तो वहीं दूसरी ओर 8 सीटें इंडियन गठबंधन के खाते में जाने का अनुमान है। दोस्तों, गुजरात को बीजेपी पार्टी का गढ़ माना जाता है। ऐसा माना जाता है कि गुजरात में बीजेपी पार्टी हराना असंभव है, क्योंकि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और अमित शाह दोनों ही गुजरात से आते हैं और ऊपर से नरेंद्र मोदी गुजरात के मुख्यमंत्री भी रह चुके हैं, जिसके चलते गुजरात में भाजपा हमेशा जीतती आई है। दोस्तों, इस बार भी भाजपा भारी मतों से गुजरात को अपने नाम कर रही है, परंतु दोस्तों इस बार गुजरात में बीजेपी की सीटें काफी नीचे गिर गई है, क्योंकि लोकसभा चुनाव 2019 में गुजरात में बीजेपी ने लगभग 24 सीटें अपने नाम की थी, तो वहीं इस चुनाव में बीजेपी के खाते में मात्र 18 ही सीटें आए हैं। तो चलिए दोस्तों, इसी के साथ अब हम बात करते हैं देश के अगले राज्य राजस्थान के बारे में। दोस्तों, राजस्थान में लोकसभा के कुल 25 सीटें मौजूद हैं, जिसमें से बीजेपी पार्टी के खाते में 15 सीटें तो वहीं इंडिया गठबंधन के खाते में 10 सीटें जाती हुई दिखाई दे रही है। दोस्तों, भले ही राजस्थान में बीजेपी पार्टी जीत गई हो, परंतु पिछले लोकसभा चुनाव के मुकाबले यहां पर भी बीजेपी पार्टी की सीटें काफी ज्यादा ज्यादा नीचे गिरी है। तो चलिए दोस्तों, इसी के साथ अब हम बात करते हैं आंध्र प्रदेश के बारे में। दोस्तों, आंध्र प्रदेश में लोकसभा के कुल 25 सीटें हैं, जिसमें से बीजेपी पार्टी के खाते में 8 सीटें तो वहीं दूसरी और इंडियन गठबंधन के खाते में मात्र दो ही सीट जाने का अनुमान है। दोस्तों, आंध्र प्रदेश में सबसे ज्यादा 15 सीटें अन्य पार्टी के खाते में जाती हुई दिखाई दे रही है। तो चलिए दोस्तों, इसी के साथ अब हम बात करते हैं केरल राज्य के बारे में। केरल में लोकसभा की कुल 20 सीटें मौजूद है, जिसमें से इंडिया गठबंधन के खाते में 20 और सीटें जाती हुई नजर आ रही है, तो वहीं दूसरी और बीजेपी पार्टी के खाते में एक भी सीट नहीं आई है। केरल में बीजेपी पार्टी का खाता तक नहीं खुला है। तो चलिए दोस्तों, बात करते हैं उड़ीसा राज्य के Opinion Poll के बारे में।
दोस्तों, उड़ीसा में लोकसभा की कुल 21 सीटें मौजूद हैं, जिसमें से दो सीटें बीजेपी पार्टी के खाते में, तो वहीं दूसरी ओर आठ सीटें इंडिया गठबंधन के खाते में जाती हुई दिखाई दे रही है। उड़ीसा में अन्य पार्टी के खाते में 11 सीटें आने का अनुमान है। तो चलिए इसी के साथ अब हम बात करते हैं तेलंगाना राज्य के बारे में। तेलंगाना में लोकसभा के कुल 17 सीटें मौजूद हैं, जिसमें से भाजपा गठबंधन एनडीए के खाते में दो सीटें, तो वहीं दूसरी ओर इंडिया गठबंधन के खाते में तेरह सीटें जाने का अनुमान लगाया जा रहा है। दोस्तों, तेलंगाना राज्य में भी बीजेपी पार्टी हारती हुई दिखाई दे रही है। तो चलिए इसी तरह अब हम बात करते हैं देश के अगले राज्य झारखंड के Opinion Poll के बारे में। दोस्तों, झारखंड में लोकसभा की कुल चौदह सिम मौजूद है, जिसमें से भाजपा गठबंधन एनडीए के खाते में दो सीटें, तो वहीं दूसरी ओर इंडिया गठबंधन के खाते में नौ सीटें जाते हुई दिखाई दे रही हैं। दोस्तों, झारखंड में अन्य पार्टी के खाते में दो सीटें आने का अनुमान लगाया जा रहा है। तो चलिए इसी के साथ अब बात करते हैं असम राज्य के Opinion Poll के बारे में। असम में लोकसभा की कुल चौदह सीटें हैं, जिसमें से भाजपा गठबंधन एनडीए के खाते में आठ सीटें, तो वहीं दूसरी ओर इंडिया गठबंधन के खाते में चार सीटें जाती हुई दिखाई दे रही है। तो चलिए इसी के साथ अब हम बात करते हैं पंजाब राज्य के Opinion Poll के बारे में। दोस्तों, पंजाब में लोकसभा के कुल तेरह सीटें मौजूद हैं, जिसमें से नौ सीटें इंडिया गठबंधन के खाते में, तो वहीं दूसरी ओर चार सीटें अन्य पार्टी के खाते में जाते हुई दिखाई दे रही है। दोस्तों, पंजाब राज्य में बीजेपी पार्टी का खाता तक नहीं खुला है। यहाँ पर बीजेपी पार्टी के खाते में एक भी सीट नहीं आई है। तो चलिए इसी के साथ अब हम बात करते हैं छत्तीसगढ़ राज्य के Opinion Poll के बारे में। दोस्तों, छत्तीसगढ़ में लोकसभा की कुल 11 सीटें मौजूद है, तो वहीं दूसरी ओर छह सीट बीजेपी गठबंधन एनडीए के खाते में, तो वहीं दूसरी ओर पांच सीटें इंडिया गठबंधन के खाते में जाते हुए दिखाई दे रही है। दोस्तों, इसी के साथ अब हम बात करते हैं देश के आगे राज्य हरियाणा की Opinion Poll के बारे में। हरियाणा में लोकसभा की कुल 10 सीटें मौजूद है, जिसमें से इंडिया गठबंधन के खाते में छह सीटें, तो वहीं दूसरी ओर बीजेपी पार्टी के खाते में मात्र दो ही सीटें जाती हुई दिखाई दे रही हैं। तो इस बार हरियाणा में खिलाड़ियों के आंदोलन होने के कारण यहां पर बीजेपी की सिम काफी ज्यादा पीछे गिर चुकी है। तो चलिए किसी की सीटें कम हो गई है। तो चलिए अब हम बात करते हैं उत्तराखंड राज्य के Opinion Poll के बारे में। दोस्तों, उत्तराखंड में लोकसभा के कुल पाँच सीटें मौजूद हैं, जिसमें से चार सीटें भाजपा गठबंधन इंडिया के खाते में, तो वहीं दूसरी ओर मात्र एक ही सीट इंडिया गठबंधन के खाते में जाती हुई दिखाई दे रही है। तो दोस्तों, इसी के साथ अब हम बात करते हैं हिमाचल प्रदेश की Opinion Poll के बारे में। दोस्तों, हिमाचल प्रदेश में लोकसभा की कुल चार सीटें मौजूद हैं, इसमें से दो माइनस दो सीट दोनों ही पार्टियों में बटती हुई नजर आ रही है। तो चलिए इसी के साथ अब हम बात करते हैं देश के अगले राज्य गोवा के बारे में। दोस्तों, गोवा में लोकसभा की कुल दो ही सीटें मौजूद है, जिसमें से एक एक सीट दोनों पार्टी में बढ़ते ही नजर आ रही है। तो चलिए अब हम बात करते हैं मेघालय राज्य के Opinion Poll के बारे में। दोस्तों, मेघालय में लोकसभा की कुल दो ही सीटें मौजूद है, जिसमें से एक एक सीट दोनों पार्टियों के खाते में जाती हुई नजर आ रही है।
तो चलिए इसी के साथ हम हम बात करते हैं देश के अगले राज्य अरुणाचल प्रदेश के बारे में। दोस्तों, अरुणाचल प्रदेश में लोकसभा के कुल दो सीटें मौजूद हैं, जिसमें से एक सीट बीजेपी गठबंधन एनडीए के खाते में तो वहीं दूसरी और एक सीट इंडिया गठबंधन के खाते में जाते हुए दिखाई दे रही है। तो चलिए दोस्तों, इसी के साथ अब हम बात करते हैं त्रिपुरा राज्य के बारे में। दोस्तों, त्रिपुरा में लोकसभा की कुल दो सीटें मौजूद है और यहाँ की दोनों ही सीटें भाजपा गठबंधन एनडीए के खाते में जाती हुई दिखाई दे रही है। तो चलिए इसी के साथ अब हम बात करते हैं मणिपुर राज्य के बारे में। दोस्तों, मणिपुर में लोकसभा की कुल दो सीटें मौजूद है। यहाँ पर दोनों ही सीटें इंडिया गठबंधन के खाते में जाती हुई दिखाई दे रही है। दोस्तों, पिछले लोकसभा चुनाव में मणिपुर की दोनों सीटें भाजपा गठबंधन एनडीए के खाते में गई थी, परंतु इस बार मणिपुर में काफी हिंसा भड़क गई थी, जिसके चलते मणिपुर की जनता ने यहाँ से पलायन कर लिया था और यही वह कारण है जिसकी वजह से इस चुनाव में बीजेपी के खाते में मणिपुर की एक भी सीटें नहीं आई है। तो चलिए इसी के साथ अब हम बात करते हैं मिजोरम महाराज के बारे में। दोस्तों, मिजोरम में भी एक ही सीट है जो कि अन्य पार्टी के खाते में जाती हुई दिखाई दे रही है। तो दोस्तों, इसी के साथ बात करते हैं सिक्किम के बारे में। सिक्किम की सीट भी अन्य पार्टी के खाते में जाते हुए दिखाई दे रही है। तो दोस्तों, इसी के साथ हम बात करते हैं नागालैंड के बारे में। नागालैंड की सीट भाजपा गठबंधन एनडीए के खाते में जाती हुई दिखाई दे रही है। तो इसी के साथ अब हम बात करते हैं भारत की राजधानी दिल्ली के बारे में। दोस्तों, दिल्ली में लोकसभा के कुल सात सीटें मौजूद हैं, जिसमें से चार सीटें बीजेपी पार्टी के खाते में तो वहीं दूसरी और तीन सीटें इंडिया गठबंधन के खाते में जाते हुए दिखाई दे रही हैं। तो चलिए इसी के साथ अब हम बात करते हैं जम्मू कश्मीर राज्य के बारे में। दोस्तों, जम्मू कश्मीर में लोकसभा की कुल पाँच सीटें हैं, जिसमें से दो सीटें भाजपा गठबंधन एनडीए के खाते में तो वहीं दूसरी तीन सीटें इंडिया गठबंधन के खाते में जाती हुई दिखाई दे रही है। तो चलिए दोस्तों, इसी के साथ अब हम बात करते हैं भारत के केंद्र शासित प्रदेशों के बारे में। दोस्तों, यहाँ पर लोकसभा के कुल सात सीटें मौजूद हैं, जिसमें से चार सीटें भाजपा गठबंधन एनडीए के खाते में तो वहीं दूसरी और तीन सीटें इंडिया गठबंधन के खाते में जाती हुई दिखाई दे रही हैं। दोस्तों, हमने आपको लोकसभा के कुल 543 सीटों का ताज़ा Opinion Poll बता दिया है, जिसमें से बीजेपी पार्टी खाते में एक सौ अट्ठानवे सीटें तो वहीं दूसरी और इंडिया गठबंधन के खाते में 270 सीटें जाती हुई दिखाई दे रही है। अन्य के खाते में कुल 75 सीटें आने का अनुमान है। दोस्तों, अभी तक के Opinion Poll को देखकर तो ऐसा लग रहा है कि इंडिया गठबंधन बड़ी आसानी से केंद्र में अपनी सरकार बना लेगी और अगले प्रधानमंत्री के रूप में राहुल गांधी चुने जाएंगे। दोस्तों, इसके बारे में आपका क्या कहना है कमेंट में अवश्य बताएं।